हेलो बच्चों, good evening all of you. आज मैं क्वेश्चंस आंसर कराऊंगी क्लास थ्री के बच्चे को। हम्म, क्लास थ्री के बच्चे को क्वेश्चंस आंसर कराऊंगी जो मैं ये कविता पहले पढ़ा चुकी हूँ, बड़े चलो बड़े चलो जो मैं कविता आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, इसका सारांश भी समझा चुकी हूँ, इसका शब्दार्थ भी करा चुकी हूँ। आज इसी चैप्टर की, इसी पोएम की आज मैं क्या कराऊंगी, क्वेश्चंस आंसर। ठीक है, पहले है मौखिक प्रश्न। पहला क्वेश्चन क्या है, आप लोग अपना अपना कॉपी निकालिए और उसमें लिखिए, ठीक है, जो मैं आंसर आप लोगों को बता रही हूँ। पहला, क्या हमें मुश्किलों मुश्किलों को देखकर हार मान लेनी चाहिए? क्या लगता है हमें मुश्किल समय में हमें हार मानना चाहिए मुश्किल देखकर, हाँ या ना? क्या होगा इसका आंसर? इस कविता के माध्यम से हमने क्या पढ़ा है, मुश्किल समय में हमें क्या करना चाहिए, रुकना नहीं चाहिए, आगे बढ़ते रहना चाहिए, है ना? तो इसका आंसर क्या होगा, नहीं। क्या होगा, नहीं। क्या हमें मुश्किलों के देखकर हार मान लेनी चाहिए? नहीं। दूसरी क्वेश्चन क्या है, यदि साथी हमारा साथ हमारा साथ छोड़ दे तो हमें क्या करना चाहिए बच्चों, क्या करना चाहिए बोलो? इस पोएम में हमने पढ़ा था ना, यहाँ पर देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, साथी पीछे छूट गए तो बड़े चलो, एक अकेले तुम ही काफ़ी चले चलो बड़े चलो। तो हमें क्या करना चाहिए, अगर यदि यदि साथी हमारा साथ छोड़ दे तो हमें क्या करना चाहिए, हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए। क्या करना चाहिए, देखो यहाँ लिखी हूँ मैं, आगे बढ़ते रहना चाहिए। ठीक है बच्चों, अगर साथी यदि साथी हमारा साथ छोड़ दे, क्वेश्चन क्या है, यदि साथी हमारा साथ छोड़ दे तो हमें क्या करना चाहिए, हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखो क्या है, कवि ने हमें क्या करने के लिए कहा है, कवि ने हमें क्या करने के लिए कहा है बच्चों, इस कविता के माध्यम से कवि ने हमें क्या बोला है, कवि यहाँ आगे बढ़ने की प्रेरणा दी है। ठीक है बच्चों, तो इस कविता के माध्यम से कवि ने हमें क्या कहा है, कवि ने ये कहा है कि हमें हमेशा आगे बढ़ते रहना चाहिए, चाहे भी चाहे कोई भी परेशानी हो, कोई भी कठिनाई क्यों ना हो। ठीक है बच्चों, तो पहला क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, नहीं। क्या आंसर होगा, क्या हमें मुश्किलों देखकर हार मान लेना चाहिए? आंसर क्या होगा, नहीं। यदि साथी हमारा साथ छोड़ दे तो हमें क्या करना चाहिए, हमें इसका आंसर क्या होगा, हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए। कवि ने हमें क्या करने के लिए कहा है, कवि ने हमें आगे बढ़ने के लिए कहा है। ठीक है, इसका आंसर मैं यहाँ पर लिखी हूँ। ठीक है, इसका आंसर मैं आप लोगों को व्हाट्सअप इमेज में भेज दूँगी, व्हाट्सअप ग्रुप में भेज दूँगी। ठीक है बच्चों, और देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या बोला है बच्चों, सही उत्तर के सामने ठीक का निशान लगाए। ठीक है, हमें थक कर क्यों नहीं ठहरना है? इसमें क्या होगा? दो ऑप्शन दिया है, इसमें किसी एक ऑप्शन में मुझे टिक मार्क करना है। आप बोलो, क्योंकि अभी हमारी मंजिल नहीं आई है या क्योंकि चलते समय ठहरना नहीं चाहिए? दोनों में से कौन सा होगा? बोलो। वन नंबर कि टू नंबर, कौन सा होगा? बोलो बच्चों। ये क्योंकि अभी हमारी मंजिल नहीं आई है, ठीक है? इसमें हम यहाँ पर टिक मार्क करेंगे। आप लोग अपने बुक खोल कर यहाँ टिक मार्क कीजिए। उसके बाद क्या है? रास्ते में कांटे बिछे होने का अर्थ है क्या है? जीवन में कठिनाइयाँ या दुख होना दुख होना या रास्ता में कांटे पड़े होना। क्या होगा बोलो? वन नंबर कि टू नंबर, कौन सा होगा? फिर से पढ़ो क्वेश्चन को। रास्ते में कांटे बिछे होने का अर्थ है जीवन में कठिनाइयाँ या दुख होना या रास्ते में कांटे पड़े होना। दोनों में से कौन आंसर होगा? बोलो बच्चों, कौन सा होगा? ये वन नंबर होगा, इसलिए हमने यहाँ पर टिक मार्क करेंगे। ग नंबर क्या है? यदि हमारे साथी पीछे छूट जाए तो हमें रुक जाना चाहिए या हमें अकेले ही आगे बढ़ते रहना चाहिए? इस कविता में हमने क्या पढ़ा है? दूसरा वाला, हमें अकेले ही आगे बढ़ते रहना चाहिए, तो हमें इसमें किया। समझ में आया बच्चों? समझ में नहीं आए तो हमारी वीडियो को बार बार देखिएगा, ठीक है? समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मुझे मैसेज कीजिएगा, वहाँ मैं आप लोगों को और भी अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करूँगी, ठीक है बच्चों? ओके, आप लोगों का होमवर्क क्या रहा? ये सब अपने बुक, अपने इसको तो बुक में कीजिएगा और इस क्वेश्चंस आंसर को अपने कॉपी पे, स्कूल कॉपी में लिखिएगा, ठीक है? ओके, अभी के लिए bye bye, take care, good night.